नेस्ट कोस्टन 9 है, consider the frequency distribution of 45 observations, यहाँ पे देखिए frequency distribution दिया हुआ है, नमबर आप observations जो है न वो 45 है, यहाँ पे class और frequency के फार में दिया हुआ है, यहाँ पे question पूछ रहा है, double limit of median classes, तो यहाँ पे जो दिया हुआ है न उसमें median class का double limit हमको निकालना है, इसके लिए हम लोगों से निकालना होगा, अब देखिए, इसमें सबसे पहले 0 से 10 वाले class में community frequency 5 होगा, फिर 10 से 28 करेंगे तो 9 प्लस 5 14 हो जाएगा, फिर 20 से 30 में 15 प्लस 14 29 हो जाएगा, फिर 30 से 40 में 29 प्लस 10 39 हो जाएगा, और 40 से 50 वाले class interval के लिए community frequency हो जाएगा, यह 39 प्लस 6 45, ठीक, यहाँ पे n का value हमको क्या मिला, 45 मिल गया, तो हमको मालूम है, median class होता है n by 2, तेहाँ पे 45 by 2 कर देंगे, तो हमको मिलेगा 22.5, अब यहाँ पे देखिए 22.5 किसमें आ रहा है, तीस वाले में आ रहा है, 29 में हो जाएगा, और यह median class हुआ, इसका जो upper limit है, यह 30 है, ठीक है, तेहाँ पे upper limit of median class, अफसान C30 हो जाएगा, यही इसका answer है,